नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल ExamVio में। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं Workshop Instructor Post code 791 का जो एग्ज़ाम हुआ था 15 दिसंबर 2020 को। तो इसका जो GK पोर्शन है आज हम उसको डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपका, literacy rate of Himachal Pradesh as per census 2011 is. तो यहाँ पूछा है आपका जो साक्षरता दर है हिमाचल की 2011 की जनगणना के अनुसार क्या थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ए, बयासी पॉइंट आठ ज़ीरो परसेंट। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, who is the chief justice of Himachal Pradesh high court. तो जो हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय है उसका जो मुख्य न्यायाधीश है वो कौन है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका लिंगप्पा नारायण स्वामी। तो सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which district of Himachal Pradesh has highest number of unelectrified villages. तो इस पर पूछा है आपका जो सर्वाधिक संख्या में विद्युतहीन गांव कौन से डिस्ट्रिक्ट में है। तो इसका सही आंसर होगा आपका दोस्तों ए, किन्नौर। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the which is the highest peak of Himachal Pradesh. तो यहाँ पूछिए आपसे जो सबसे ऊंची हिमाचल की कौन सी चोटी है। तो हिमाचल की जो सबसे ऊंची चोटी है वो है आपकी शिला पीक। इसकी जो हाइट है वो है आपकी 7025 मीटर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Pin valley is located in which district of Himachal Pradesh. तो जो पिन वैली है ये कहाँ पे है आपकी, लाहौल एंड स्पीति में। तो इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, बी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन है आपका, वैदिक name of river Beas is. तो जो रिवर ब्यास थी इसका जो वैदिक नेम है ये क्या था आपका, अरिजिक्या। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Basheshwar Mahadev temple is located at which place in Himachal Pradesh. तो बशेश्वर महादेव टेम्पल ये है आपका बजौरा कुल्लू में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which expedition Mahmud Ghaznavi plunder the Kangra fort. तो ये बोलता है कि महमूद गजनवी ने किस अभियान में कांगड़ा के किले को लूटा था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका डी, चतुर्थ। तो जो उनका फोर्थ जो अभियान था उसमें उन्होंने 1009 में कांगड़ा का जो किला उसको लूटा था। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन है, Guler princely state was founded by. तो जो गुलेर प्रिंसली स्टेट थी ये फाउंड की थी आपकी राजा हरिचंद ने। और कब फाउंड की थी आपकी, 1415 एडी के आसपास। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Dandra movement against the maladministration of which ruler of Bilaspur. तो बिलासपुर के किस शासक के कुशासन के विरुद्ध दांद्रा आंदोलन हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा आपका ए, आनंद चंद। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which is the executive agency of Chamera hydroelectric project. तो जो चमेरा जल विद्युत परियोजना की निष्पादन एजेंसी कौन सी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका C, N H P C, national hydro power corporation. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौधरी सरवन कुमार हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय एस्टेब्लिश्ड इन विच ईयर। तो दोस्तों जो पालमपुर में कृषि विश्वविद्यालय है वो कब बना था आपका? 1978 में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Himachal Pradesh a perspective book is written by. तो जो ये बुक लिखी थी ये लिखी थी आपकी किसने? रमेश चौहान ने। तो ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन है आपका, Nawala is a folk dance of people of which valley of Himachal Pradesh. तो जो गद्दी जनजाति है आपकी चंबा में, उनके द्वारा किया जाता है जो नवाला डांस होता है। तो किस वैली में होगा ये आपका? सी, चंबा। तो अगला क्वेश्चन है आपका, which is the Kumbh festival of hill people of Himachal Pradesh. तो इसमें पूछा है कि जो पहाड़ी लोगों का कुंभ त्यौहार कौन सा है। तो कुंभ का मेला क्या होता है दोस्तों, जिसमें काफ़ी भीड़ होती है। तो इसमें से जो आपका भुंडा फेस्टिवल होता है, जो प्रमुख रूप से आपका जो निरमंड है, निरमंड तहसील में मनाया जाता है, तो हर बारह साल के बाद आता है। तो इसमें क्या होती है, काफ़ी भीड़ होती है, तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, कुंभ त्यौहार। तो ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the quantum of the special economic package Atmanirbhar Bharat Abhiyan recently announced by the government of India. तो करंट अफेयर का क्वेश्चन है दोस्तों, तो इसका सही आंसर है आपका बी, बीस लाख करोड़। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which official index of India recently declined sharply to 16.5% in the month of March 2020। तो देखिए दोस्तों, अभी आपके दिसंबर में एग्ज़ाम हो रहे हैं और मार्च के करंट अफेयर पूछ रहे हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका B, index of industrial production. तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which is the venue of the FIFA under seventeen world जो women world cup that happen been reschedule for February March two thousand twenty one. तो इसका आपका सही आंसर होगा आपका इंडिया, ए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Telia Rumal handloom cloth that recently जो received geographical indicator tag is associated with which state. तो इसमें बोला है आपका जो तेलिया रुमाल हैंडलूम क्लोथ है जिसको जीआई टैग दिया गया हाल में, तो ये किस राज्य से संबंधित है? तो ये आपका तेलंगाना से संबंधित। तो डी इसका सही आंसर हो जाएगा।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which city has recently hosted international judicial conference. तो जो इंटरनेशनल जुडिशियल कॉन्फ्रेंस हुई थी ये हुई थी आपकी न्यू दिल्ली में। तो डी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट रीजनिंग का क्वेश्चन है दोस्तों, तो इसका मैं आपको आंसर आंसर बताऊंगा दोस्तों, इसको आप स्क्रीन को पॉज करके खुद सॉल्व करने की कोशिश कर सकते हैं, तभी दोस्तों आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेंगे। तो फर्स्ट है आपका which is the different from the rest. तो इसमें जो डिफरेंट है वो है आपका डी फोर्टी फाइव, क्योंकि फोर्टी फाइव क्या है आपका एक प्राइम नंबर, एक अभाज्य संख्या है, बाकी आपकी विषम संख्या है ऑड नंबर्स। तो वन फोर्टी टू क्वेश्चन है दोस्तों, next term in the latter series will be. तो जो नेक्स्ट टर्म होगी वो होगी आपकी ए पी आर टी। तो इसको आप खुद सॉल्व करके देख लेना। तो, तो वन फोर्टी थ्री दोस्तों, इसका मैं आपको आंसर बताऊंगा। तो वन फोर्टी थ्री का आंसर है आपका बी आई। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका वन फोर्टी फोर। तो दोस्तों वन फोर्टी फोर का जो आंसर है वो है आपका डाटा इनएडिक्वेट। तो आपने इसको खुद निकाल के देखना कि भाई डाटा इनएडिक्वेट क्यों है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तो ये भी रीजनिंग का क्वेश्चन है दोस्तों। तो इसका आपका जो आंसर है इसका है आपका बी पंद्रह मीटर, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं जीके का पोर्शन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Dhanurveda is the Upaveda of which Veda. तो जो धर्मवेद है ये किसका उपवेद है? तो इसका जो सही आंसर ये होगा दोस्तों डी यजुर्वेद। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Chinese pilgrim Fahien visited India during the reign of which of the following. तो जो फाहिन थे ये भारत आए थे, जो चीनी यात्री थे, तो उसमें भारत का शासक कौन था आपका? चंद्रगुप्त द्वितीय। तो एक और क्वेश्चन आता है दोस्तों, जो आपके हेन सांग थे 635 एडी में ये भी भारत आए थे और उसमें जो भारत के शासक होते थे वो होते थे हर्षवर्धन। तो इसकी एक ट्रिक है दोस्तों, जो हेन सांग है उसमें एच है और जो हर्षवर्धन है उसमें भी एच है, तो इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका who build the Agra fort. तो जो आगरा फोर्ट बिल्ड किया था, जिसने नींव रखी थी, वो थे आपके अकबर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है Young India is the work of which of the following. तो जो यंग इंडिया है ये एक साप्ताहिक पत्रिका होती थी जो कि 1919 में मोहनचंद करमचंद गांधी जी के द्वारा सर्वप्रथम शुरू की गई थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, Mohiniyattam is a classical dance of which state. तो जो मोहिनीअट्टम है ये क्लासिकल डांस है आपका किसका? केरला का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which is the hottest planet. जो हॉटेस्ट मतलब गर्म प्लानेट कौन सा है, गर्म ग्रह कौन सा है? तो इनमें सबसे गर्म है आपका वीनस, शुक्र। तो इसका सही आंसर हो जाएगा।
तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which is the longest day in the northern hemisphere तो जो आपका उत्तरी गोलार्ध है, उसका सबसे लंबा दिन कौन सा होता है दोस्तों? इक्कीस जून। और अगर आपसे साउथ गोलार्ध का पूछे तो साउथ जो गोलार्ध है, उसका जो सबसे बड़ा दिन अब आने वाला है तो वो कब होता है? बाईस दिसंबर। ठीक है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Marble is which type of rock? तो जो मार्बल है, जो आपका मार्बल है, जो ये मेटामॉर्फिक होती है, आपकी जो लाइम स्टोन होता है, चूना पत्थर। तो चूना पत्थर क्या है? एक सेडिमेंट्री रॉक है। तो ये मेटामॉर्फिक किसमें होती है आपकी? मार्बल में। तो मार्बल क्या होगी आपकी? एक कायांतरित शैल, रूपांतरित शैल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Bora is a local wind which blows in. तो जो बोरा है एक लोकल विंड, एक कहाँ पे बहती है? युगोस्लाविया में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which are the beneficiary state of the Damodar valley project. तो जो दामोदर वैली प्रोजेक्ट है, इससे किस किस राज्य को लाभ प्राप्त हो रहा है? तो झारखंड और वेस्ट बंगाल ये दोनों हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका डी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian constitution consist of how many parts. तो जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है इसमें कितने पार्ट्स हैं? ट्वेंटी फाइव। तो दोस्तों ये क्वेश्चन ही गलत पूछा है, तो आई थिंक शायद इसमें पुराना पूछा गया है, जब जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन में ट्वेंटी टू पार्ट्स थे, पर एट प्रेजेंट में आप इसको रॉन्ग कंसीडर करेंगे क्योंकि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन में प्रेजेंट में है पच्चीस पार्ट्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, fundamental duties were added in our constitution with which constitutional amendment. तो इसमें पूछा है कि जो मौलिक कर्तव्य है उसको किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा हमारे संविधान में एडिट किया गया। तो कब ऐड किया गया आपका? फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो हुआ था नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में, और ये हमारे संविधान के जो आर्टिकल इक्यावन ए के अंडर आते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फाइनेंस कमीशन इज़ एन. तो दोस्तों ये तो बार बार क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, जो फाइनेंस कमीशन, तो फाइनेंस कमीशन क्या है आपका? एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। ये संविधान का जो आर्टिकल है आपका 280, उसके अकॉर्डिंग इसका व्याख्या की गई है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, national development council is headed by. तो जो नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल होती है इसको कौन हेड करता है? आपके जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं देश के, तो वो करते हैं इसको हेड। तो ये बनी थी आपकी छः अगस्त उन्नीस सौ बावन को, और ये सबसे जो बड़ी अथॉरिटी होती है, जो आपके फाइव ईयर प्लान बनते थे उनको अप्रूव करने की सबसे बड़ी बॉडी मानी जाती थी जब आपके फाइव ईयर प्लान होते थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in electric motor electric energy changes into which energy. तो जो आपका विद्युत मोटर में विद्युत ऊर्जा का परिवर्तन किस में होता है आपका? यांत्रिक ऊर्जा में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी, मैकेनिकल एनर्जी।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ब्लीचिंग पाउडर इज़, तो जो ब्लीचिंग पाउडर है ये क्या है आपका? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रैबीज़ इज़ कॉज्ड बाय, तो जो रैबीज़ होता है ये किसके द्वारा कॉज होता है? ये होता है आपका वायरस के द्वारा, सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तो इंग्लिश के क्वेश्चन है, एंटोनिम ऑफ एडवर्सिटीज़, तो जो एडवर्सिटी होती है इसका क्या एंटोनिम होता है आपका? प्रॉस्पेरिटी। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, one word substitution for government by the gods, तो जो गवर्नमेंट बाय द गॉड्स उसको क्या बोलते हैं आप? थैरेकी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, थैरेकी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, you should not be angry with your son, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड इनमें से कौन सा है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए, मेंटेनेंस। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो हिंदी के क्वेश्चन थे, तो इसमें आपसे पूछा है गजानन में समास है, तो गजानन का जो समास विग्रह होता है वो होता है गज के समान है आनंद जिसका, तो गज होता है आपका हाथी, तो हाथी के समान जिसका मुख होता है उसको क्या बोलते हैं आप? गणेश। तो, तो जब ऐसा बात कही होती है तो उसमें कौन सा समास होता है आपका? बहुव्रीहि समास। तो इसका डी बिल्कुल सही हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, धमकी में प्रत्यय है, तो धमकी में प्रत्यय क्या हो गया आपका? धमक प्लस ई। ठीक है, तो इसका प्रत्यय होगा आपका ई, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका डी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जिनका ज्ञान इंद्रियों द्वारा ना हो, तो जिनका ज्ञान इंद्रियों द्वारा ना हो उनको क्या बोल सकते हैं आप? अगोचर या इंद्रियातीत भी बोल सकते हैं दोस्तों, इंद्रियातीत या इंद्रियों के ज्ञान से परे। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका सी, अगोचर। तो लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, तिमिर का विलोम शब्द है, तो तिमिर का मतलब होता है अंधेरा, तो तिमिर का विलोम हुआ आपका बी, प्रकाश। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, और अगर आपको थोड़ी सी वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों एक छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।